हेलो दोस्तों, इस वीडियो हम लोग नेचुरल नंबर यानी कि प्राकृतिक संख्या या फिर कहें प्राकृत संख्या के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब प्राकृतिक संख्या होती क्या है? जिन संख्याओं से वस्तुओं की गणना की जाती है उन्हीं को क्या बोला जाता है? प्राकृतिक संख्या हम कहते हैं। ये जो संख्या होती है ये वस्तुओं को गिनने या क्रम में रखने के लिए प्रयोग की जाती है। गणित में एक, दो, तीन से लेकर अनंत तक की जो संख्याएं होती हैं उन्हीं को क्या बोला जाता है? प्राकृतिक संख्याएं बोला जाता है। अंग्रेजी के जो अक्षर है एन, कैपिटल एन से इसको डिनोट किया जाता है। प्राकृतिक संख्या जो होती हैं वो धनात्मक होती हैं। प्राकृतिक संख्याओं में शून्य को शामिल नहीं किया गया है। जो एक है वो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है। और सब अगर बात करें सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या के बारे में तो कोई भी सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या नहीं है, क्योंकि इसकी कोई भी एक लिमिट नहीं होती। जिसकी कोई लिमिट नहीं होती उसका एंड पॉइंट हम नहीं बता सकते। सभी प्राकृतिक संख्याएं जो होती हैं वो एक पूर्ण संख्या होती है, लेकिन जो सभी पूर्ण संख्याएं हैं वो प्राकृतिक संख्या नहीं होती, क्योंकि पूर्ण संख्या में जीरो भी शामिल होता है। जो सम प्राकृतिक संख्या वो कौन सी है? दो, चार, छः, आठ और अनंत तक ही जाएंगी। विषम प्राकृतिक संख्या एक, तीन, पाँच, सात, नौ और ये भी अनंत तक जाएंगी। प्राकृतिक संख्या के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, जैसे कि प्राचीन इतिहास के आधार पर इसे हिंदी अरबी संख्या कहा जाता है। प्राकृतिक संख्या एक संख्या पद्धति का एक भाग है। समुच्चय में इसको एन नॉट यानी कि एक, दो, तीन, चार एक सेट में लिखा जाता है। इस संख्या में एक इकाई की लगातार बढ़त होती रहती है। दो क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं में एक का अंतर रहता है, जैसे कि एक, दो, तीन लिखो तो हर एक के बीच में एक एक का डिफरेंस रहता है। प्राकृतिक संख्या से रिलेटेड कुछ फॉर्मूले हैं जो कि ज़्यादातर पूछे जाते हैं, जैसे कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत हम कैसे निकालेंगे, तो उसका फॉर्मूला होता है n plus one by two. N लगातार एन तक विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग n by two plus one होता है। प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत वो होता है एन प्लस वन। प्रथम एन प्राकृत विषम संख्याओं का औसत वो होता है एन। लगातार एन तक विषम प्राकृतिक संख्याओं का औसत वो होता है n plus one by two. और एक क्वेश्चन जो ज़्यादातर पूछा जाता है, एक से सौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का औसत, तो एक से लेकर सौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का औसत होता है पचास दशमलव पाँच।